Hi friend, welcome to my channel. आज आप लोगों के साथ कुछ दो तीन पॉइंट शेयर करूंगा क्विकली कि अगर WATERCOLOR आपको करना है, अगर WATERCOLOR अचीव करना है तो कुछ पॉइंट आपको याद रखना होगा। वो पॉइंट डिस्कस करने से पहले आपको थोड़ा बहुत WATERCOLOR का एक्सपीरियंस होना इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि आप आए और WATERCOLOR स्टार्ट कर दे और वेरी ब्यूटीफुल हो गया, ऐसा नहीं होता है। वो करने से पहले आपको 10 टू 15 WATERCOLOR ख़राब हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट स्टडी एंड एक्सपेरिमेंट करना है। उसके बाद मेरा पॉइंट आप सुनिए। नंबर 1 पॉइंट, आपके पास वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए। कॉन्फिडेंस कहाँ से आएगा? कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब आप 10 टू 15 WATERCOLOR प्रैक्टिस करोगे। उसके बाद आपको पता चलेगा हाँ ये WATERCOLOR इस टाइम पे ये होता है, ये WATERCOLOR ये, ये इस टाइम पे देने से ड्राई होने के बाद ये होता है, राइट। द बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको होना चाहिए। अगर बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपके पास नहीं है तो आपको पहले करना चाहिए, नहीं तो ये वीडियो आप किसी काम का नहीं है। नंबर 2, बहुत लोग बोलते हैं मुझे ब्रश चाहिए, मुझे, अ, यू नो, अच्छा पेपर चाहिए, 300 G S M, 400 G S M, बहुत कुछ चाहिए। कुछ नहीं चाहिए, जस्ट वन नॉर्मल 100 टू 250 जी एस एम नॉर्मल मोटा पेपर, कैमल कंपनी का कलर और कुछ ब्रश, एक दो नंबर ब्रश या फ-, नंबर 4, नंबर 6, नंबर 8, कुछ भी आप ले लो, राइट। जस्ट एक्सपेरिमेंट। आप जब तक एक्सपेरिमेंट नहीं करते हो तब तक आपको पता नहीं चलेगा वो पेपर आपको क्या कह रहा है, तब तक पता नहीं चलेगा वो कलर आपको आफ्टर 5 मिनट 6 मिनट के बाद क्या बोलना चाहता है, राइट। वो इम्पॉर्टेंट है। इम्पॉर्टेंट वो नहीं है कि पेपर देके कलर कर दिया और ये ऑटोमेटिक बन जाए। It's not automatic. WATERCOLOR हमेशा आपको बाद में रिजल्ट देता है, इंस्टेंट रिजल्ट नहीं देता है। तो ये रहा एक पॉइंट जो आपको ब्रश और paper does not matter, matter तभी करेगा जब आप एक्सपर्ट हो जाओगे, उस एक्सपेरिमेंट काम कर रहे हो, मुझे थोड़ा सा मोटा पेपर चाहिए, जीएसएम ज़्यादा चाहिए एंड ये वो वो वो, जब तक आप painting ख़राब नहीं करोगे ज़िंदगी में कभी सीख नहीं सकते हो। Number 3 point, perspective and drawing. देखिए WATERCOLOR जो मीडियम है ना वो डिपेंड करता है कंपोजिशंस के ऊपर। नहीं तो आप WATERCOLOR को लेकर oil painting जैसा कलर करो जो एब्स्ट्रैक्ट होता है, नहीं अच्छा लगेगा। आप एक्रेलिक जैसा बुद्धा या समथिंग व्हाटएवर आप जो भी करो आपको अच्छा नहीं लगेगा। WATERCOLOR के लिए कुछ सब्जेक्ट होता है, WATERCOLOR के लिए कुछ कंपोजिशंस होते हैं, WATERCOLOR के लिए आ, कुछ पर्सपेक्टिव होता है। वो अगर आप मेंटेन करोगे तो आपका WATERCOLOR अच्छा रहेगा।
राइट। तो ये इम्पॉर्टेंट है कि आप कंपोजिशंस कैसे चूज़ करते हो, ये इम्पॉर्टेंट है आप कंपोजिशंस को कैसे बिल्ड करते हो। जैसे कि ये painting, ये लाइव डेमोन्स्ट्रेशन था मेरा एक साल पहले। अब ये जो painting है ये एक्रिलिक भी हो सकता है, ऑयल में भी हो सकता है और मिक्स मीडिया में भी हो सकता है, बट WATERCOLOR में ये सबसे बेस्ट लगेगा। क्यों लगेगा? बिकॉज ये WATERCOLOR जो इल्यूजन्स है, जो वेदर है और जो पर्सपेक्टिव है वो सूट करता है। ऐसे ही स्ट्रीट कॉर्नर, आप जब भी WATERCOLOR सर्च करेंगे तो, तो या कुछ फ्लावर्स आ जाते हैं, कुछ ये आ जाता है, बट डज नॉट, फ्लावर तो आप ऑयल में भी कर सकते हो, एक्रिलिक में भी कर सकते हो, राइट। बट WATERCOLOR जो लास्ट 15 ईयर्स से जो वाटर कलरिस्ट काम कर रहे हैं वो लोग street, village scape, landscape, cityscape, right, तो ज़्यादा से ज़्यादा, बिकॉज उसमें light and shadow and flow बहुत अच्छी तरह से, एंड WATERCOLOR यूज़ होता है only for life. Live painting की वजह से ही WATERCOLOR यूज़ हुआ है। आप घर में आप ऑयल कलर लेके आप, अ, 1 मंथ तक आप कोई स्ट्रीट कॉर्नर में नहीं बैठ सकते हो, बट आप WATERCOLOR लेके आप स्ट्रीट कॉर्नर में बैठोगे तो आपको एक घंटा में अच्छा painting आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा, उसको आप डेवलप कर सकते हो ऑयल में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मुझे लग रहा है कि आपको बेसिक आइडिया हो गया होगा कि WATERCOLOR करने से पहले आपको क्या-क्या सोचना है। So thank you so much watching this video. अगर वीडियो को अच्छा लगा, अगर आपको लग रहा है कि मैं कुछ बोल रहा हूँ और कुछ अच्छे के लिए बोल रहा हूँ, अगर आपको फील हो रहा है कि हाँ Sankar Thakur कुछ बेटर बोल रहे हैं, तो आप subscribe करिए और लाइक करिए, शेयर करिए, as you wish. Thank you so much.